Hello everyone and welcome to Nupur's Kitchen. हमारी आज की रेसिपी है vrat स्पेशल sabudana khichdi. आप इसे बिना vrat के भी बना सकते हैं और एंजॉय कर सकते हैं। और आज मैं आपको दिखाऊंगी कि कैसे कुछ सिंपल से स्टेप्स को फॉलो करके आप एक एकदम परफेक्ट sabudana khichdi घर पे बना सकते हैं। और इसके लिए मैंने यहाँ पे एक फ़्लैट कंटेनर लिया है जिसका बेस फ्लैट है। ये स्टेप थोड़ा ज़रूरी है। उसमें मैंने 1 कप sabudana लिया है और उसमें इक्वल क्वांटिटी मीन्स 1 कप पानी ऐड कर दिया है। और अब हम इसको मिनिमम 3 आवर्स के लिए सोक करेंगे। पानी का लेवल एग्जैक्टली sabudana के बराबर होना चाहिए। आप इसको बीच बीच में कंटेनर को शेक कर दीजिए जिससे कि वो मिक्स हो जाए। और अगर आपको लगे कि sabudana थोड़ा सा कड़ा है तो उसमें आप ज़रा सा पानी स्प्रिंकल कर सकते हैं और उसको थोड़ी देर के लिए और छोड़ सकते हैं। लेकिन यहाँ 3 से 4 घंटे में मेरा sabudana एकदम अच्छे से सॉफ्ट हो गया है, आप देख सकते हैं। khichdi बनाने के लिए मैंने यहाँ पे कुछ प्रिपरेशंस पहले से कर ली हैं, जिसमें मैंने फाइनली चॉप्ड अदरक और हरी मिर्च लिया है, 2 फाइनली चॉप्ड Tomatoes हैं, 2 बॉइल्ड आलू हैं और कुछ पनीर है, पनीर के पीसेस हैं, साथ में मूंगफली और काजू है। अब स्टार्ट करते हैं प्रोसेस। मैंने यहाँ पे एक कढ़ाई ली है जिसमें मैं 2 से 3 टेबलस्पून देसी घी डालूंगी। आप नॉर्मल रिफाइंड ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं अपने टेस्ट के हिसाब से। और उसमें हम सबसे पहले अपने काजू को फ्राई करेंगे। काजू को मैंने बीच से हाफ कर लिया है और इसको हम फ्राई करके गोल्डन ब्राउन होने तक उसके बाद हम इसको निकाल लेंगे। इसके बाद हम उसमें मूंगफली ऐड करेंगे। आप चाहें तो मूंगफली ड्राई रोस्ट की हुई भी यूज़ कर सकते हैं। इनफैक्ट कुछ लोग मूंगफली का पाउडर भी बना के यूज़ कर सकते हैं और करते भी हैं sabudana में। बट मुझे मूंगफली के चंक साबुत ही पसंद हैं तो मैं ऐसे डालती हूँ, ये ऑप्शनल है। तो मैंने यहाँ पे मूंगफली को भी फ्राई कर लिया है। अब मैंने यहाँ पे 1 टेबलस्पून जीरा ऐड किया है, मतलब क्यूमिन सीड्स। और अब मैं उसमें अदरक और हरी मिर्च डाल के उसको 2 मिनट तक सौटे करूँगी। उसके बाद हम उसमें Tomatoes को डालेंगे और उसे कवर करके पकने देंगे जब तक कि घी सेपरेट नहीं हो जाता।
अब मैं इसमें Sendha Namak डाल रही हूँ क्योंकि मैं ये vrat के लिए बना रही हूँ। अगर आपका vrat नहीं है तो आप इसे नॉर्मल सॉल्ट में भी बना सकते हैं। तो टेस्ट के हिसाब से आप इसमें नमक डाल दीजिए और Tomatoes को हल्का सा मैश करके कवर करके पकने दीजिए जब तक कि वो अच्छे से पक नहीं जाते। उसके बाद मैंने बॉइल्ड आलू को रफली मैश कर लिया है, वो मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। आप चाहें तो कच्चा आलू भी छोटा काट के डाल सकते हैं, लेकिन आपको उसे पकाना पड़ेगा कवर करके। बॉइल्ड आलू तो ऑलरेडी पका हुआ है। और इसके बाद हम इसमें पनीर भी ऐड कर देंगे और ये सब दोनों चीज़ें डाल के इसे जस्ट 2-3 मिनट्स तक हमें स्टर फ्राई करना है। इसके बाद हम इसमें डालेंगे अपना स्टार इंग्रेडिएंट sabudana. Sabudana डालने के बाद khichdi बनने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। इस स्टेज पे अगर आपको लगे कि घी कम है तो थोड़ा सा आप और ऐड कर सकते हैं। और बस हमें sabudana डाल के इसको मिक्स करना है, कवर करना है और 5 से 10 मिनट के अंदर हमारी sabudana khichdi एकदम रेडी हो जाएगी। तो आप देख सकते हैं कि मैंने इसमें sabudana ऐड कर दिया है। अब आप इसको कवर करके पकने दीजिए। जस्ट 2-3 बार इसको हम मिक्स करेंगे जब तक कि वो अच्छे से फ्लप अप ना हो जाए। और फिर फाइनल गार्निशिंग फाइनली चॉप्ड हरी धनिया की, फ्रेश हरी धनिया। और उसके बाद जो हमने मूंगफली और काजू फ्राई करके रखा था वो हम इसमें ऐड कर देंगे, मिक्स कर देंगे और सर्व करेंगे। आप इसमें चाहें तो लेमन जूस भी डाल सकते हैं, बट ऑलरेडी हमने 2 Tomatoes डाले हैं तो उससे ये बहुत ही अच्छा फ्लेवर ऑलरेडी इसमें आ चुका है। और रेडी है हमारी vrat स्पेशल sabudana khichdi. आप देख सकते हैं कितनी अच्छी बनी है। इसके एक एक साबूदाने का जो पीस है वो कितना अच्छे से पक गया है और सारा का सारा जो भी हमने इसमें टोमेटो डाला था, अदरक हरी मिर्च के जो भी फ्लेवर्स थे वो सब एब्जॉर्ब हो गए हैं। आप इसको ज़रूर ट्राई करिए और मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि कैसी लगी आपको ये। और रेडी है हमारी sabudana khichdi. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक बटन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए कि आप और मेरे चैनल पे क्या देखना चाहते हैं, कौन सा वीडियो देखना चाहते हैं। और अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए।
And by the time we meet next time, thank you, happy cooking and bye.